हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका इस video में। आज के इस video में हम क्लास 9th का maths का जितने भी Important MCQ हैं वो इस video में हम करेंगे, जो कि आपके mid term exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को बिना टाइम को वेस्ट करते हुए। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है हमारा, निम्नलिखित में से कौन एक अपरिमेय संख्या है। तो इसमें हमें चार ऑप्शन दिया गया है, ए, बी, सी और डी। तो देखिए सबसे पहले हम जो ऑप्शन ए है इसकी बात करते हैं। इसमें हमें दिया गया है रूट चार बटे में नौ। तो अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा, ये कट के दो आएगा और ये जो है ये हमारा हो जाएगा तीन। ठीक है, तो ये हमारा दो बटे तीन आ रहा है। अब दो बटे तीन जो है ये क्या होता है, एक परिमेय संख्या होता है। ठीक है, तो इसीलिए पहला ऑप्शन हमारा नहीं हो सकता, ये क्या है, एक परिमेय संख्या है। अब देखिए जो दूसरा ऑप्शन है इसकी बात करते हैं। तो ये हमारा क्या है, रूट बारह बटे में रूट तीन। इसका मतलब क्या है कि ऊपर भी रूट में है और नीचे भी जो है तीन, ये भी रूट में है। तो इन दोनों को काटेंगे तो तीन एकम तीन, तीन चौक बारह कट जाएगा। तो हमारे पास क्या बच रहा है, रूट चार। और रूट चार जो है इसका मान कितना होगा, तो ये हो जाएगा दो। और दो जो है ये भी हमारा क्या है, एक परिमेय संख्या है। ठीक है, तो इसीलिए जो हमारा ये बी ऑप्शन है ये भी नहीं हो सकता। अब देखिए सी ऑप्शन की बात करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर डी ऑप्शन की बात कर लेते हैं। तो डी ऑप्शन में हमें क्या दिया है, रूट में इक्यासी है। तो रूट इक्यासी का मान कितना होता है, नौ होता है। तो नौ भी क्या है, एक परिमेय संख्या है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन बचा, ये सी ऑप्शन बचा। तो इसीलिए जो ये रूट सात है सी ऑप्शन में, ये क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, यानी कि जो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है उसका सी ऑप्शन राइट है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं। इसमें हमसे क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक परिमेय संख्या है। तो इसमें हमें इस बार परिमेय संख्या पूछा गया है। तो देखिए इसमें हमारा साफ साफ हमें पता चल रहा है कि जो जीरो है ये एक परिमेय संख्या है, क्योंकि जीरो को हम जीरो बटे एक लिख सकते हैं, है ना। तो जीरो बटे एक क्या है, एक परिमेय संख्या है, क्योंकि ये हमारा पी बटे क्यू के फॉर्म में है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर देखिए दो रूट तीन ये एक अपरिमेय संख्या है, ये भी एक अपरिमेय संख्या है। ये जो पाई है डी ऑप्शन में ये भी एक अपरिमेय संख्या है, क्योंकि आपको पता होगा कि जो पाई होता है ये एक अपरिमेय संख्या होता है, लेकिन जो पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात ये परिमेय संख्या होता है। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा क्या है कि रूट छः गुणा में रूट सत्ताईस बराबर है। तो इसमें चार ऑप्शन दिया है ए, बी, सी और डी। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन राइट होगा, देखिए सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं। रूट छः को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम दो गुणा तीन लिख सकते हैं, है ना। और रूट सत्ताईस को भी हम क्या लिख सकते हैं, इसको इसी रूट में लिख देते हैं, तो इसको हम तीन गुणा तीन गुणा तीन लिख सकते हैं, क्योंकि तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से हमारा क्या होगा कि यहाँ पर तीन का एक पेयर बन रहा है तो इसको एक बार लिखते हैं वर्गमूल के बाहर, फिर एक और पेयर बन रहा है तो इसको भी एक बार लिखेंगे, और यहाँ पर क्या बचा, ये दो बचा, तो इसको इसका पेयर नहीं बन रहा है तो वर्गमूल में ही लिखेंगे, तो ये हो जाएगा तीन तिया नौ और ये वर्गमूल में दो, तो हमारा आंसर आ रहा है नौ वर्गमूल दो, यानी नौ रूट दो। तो देखिए ए ऑप्शन में हमारा नौ रूट दो है, तो इसीलिए जो तीसरा क्वेश्चन है उसका ए ऑप्शन राइट है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है कि निम्नलिखित में से कौन x की घात तीन के बराबर है। चार ऑप्शन दिया है ए बी सी और डी। तो सबसे पहले हम ए ऑप्शन की बात करते हैं। इसमें हमें क्या कहा गया है कि x की घात छः माइनस एक्स की घात तीन, तो ये हमारा जो है ऐसा कंडीशन में कभी भी ऐसा हमारा माइनस नहीं हो सकता है। ठीक है, तो ये हमारा कट गया, यानी ए ऑप्शन नहीं हो सकता इसका आंसर। जो बी ऑप्शन है इसकी बात करते हैं, तो देखिए बी ऑप्शन में क्या है कि x की घात छः गुणा में क्या है, यहाँ पर डॉट है, इसका मतलब क्या होता है कि गुणा होता है। ठीक है, तो इसीलिए गुणा में x की घात तीन है। तो इस सिचुएशन में क्या होता है हमारा कि अगर आधार बराबर हो तो उसको एक बार लिखते हैं और जो घातें होती हैं वो जुड़ जाती हैं, तो छः और तीन दोनों जुड़ जाएगा तो नौ हो जाएगा। तो ये आ रहा है इसको सॉल्व करने पर x की घात नौ, यानी कि जो हमारा बी ऑप्शन है ये भी नहीं हो सकता। ठीक है, अब देखिए सी ऑप्शन की बात करते हैं। इसमें हमें दिया गया है x की घात छः बटे में x की घात तीन। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप कि जो आधार है वो x है, यानी कि बराबर है, और ये भाग में है। तो इस सिचुएशन में क्या होता है हमारा कि अगर आधार बराबर हो और भाग में हो तो हम क्या करते हैं, आधार को एक बार लिखते हैं और जो घातें होती हैं उनको घटा देते हैं। तो यहाँ पर हमारा क्या बचेगा, x छः माइनस तीन तीन, तो ये आ रहा है x की घात तीन, और यहीं पे हमारा ये पूछा गया था क्वेश्चन में, यानी कि जो सी ऑप्शन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर का वो राइट है। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर का सोल्यूशन, इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा क्या है, ये आप देख सकते हैं कि प्रत्येक परिमेय संख्या है, चार ऑप्शन दिया है, क्या प्रत्येक परिमेय संख्या पूर्ण संख्या है, क्या पूर्णांक है, क्या प्राकृतिक संख्या है या वास्तविक संख्या है। तो इसमें अगर हम राइट ऑप्शन की बात करें तो इसमें हमारा डी ऑप्शन राइट होगा। क्यों होगा? क्योंकि जितने भी प्रत्येक परिमेय संख्या होती है, यानी कोई सी भी परिमेय संख्या जो होती है वो वास्तविक संख्या होती है, क्योंकि वास्तविक संख्याएं में सारी ही परिमेय संख्याएं और अपरिमेय संख्याएं आती हैं। अब आप सोचेंगे कि जो पूर्ण संख्याएं होती हैं वे भी तो परिमेय संख्याएं होती हैं, लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पर प्रत्येक की बात की गई है, यानी जितनी भी परिमेय संख्या हैं वो क्या पूर्ण संख्याएं होंगी? नहीं, क्योंकि पूर्ण संख्याएं तो हमारी जीरो से स्टार्ट होती हैं और जीरो से पहले जैसे माइनस एक है तो ये भी तो एक परिमेय संख्या ही है, ठीक है। इसीलिए पूर्ण संख्या नहीं हो सकता, पूर्णांक भी नहीं हो सकता, प्राकृतिक संख्या भी नहीं हो सकता। तो हमारा जो प्रत्येक परिमेय संख्या है वो वास्तविक संख्या है, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव का सोल्यूशन। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे क्या कहा गया है कि चौदह पॉइंट जीरो पाँच जीरो पाँच जीरो पाँच एंड सो ऑन डैश संख्या है। तो ये कौन सी संख्या है ये आपको बहुत अच्छे से पता होगा। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा जो है चौदह पॉइंट जीरो पाँच जीरो पाँच जीरो पाँच ये रिपीट हो रहा है, यानी चौदह पॉइंट जीरो पाँच जो है ये रिपीट हो रहा है। तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, इसके ऊपर बार लगा सकते हैं। तो ये हमारी कौन सी संख्या होती है? ये अशांत आवर्ती संख्या होती है, है ना। तो जैसा कि आपको पता है कि जितनी भी हमारी चाहे शांत संख्या हो यानी कि शांत दशमलव प्रसार हो या फिर अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार हो, ये दोनों क्या होते हैं? परिमेय संख्या होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये हमारा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी ये जो हमें संख्या दिया गया है ये क्या है? एक परिमेय संख्या है, क्योंकि ये अशांत आवर्ती है, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स का सोल्यूशन। अब देखिए हम क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा क्या है, ये आप देख सकते हैं कि रूट दो और रूट तीन के बीच एक परिमेय संख्या है। तो देखिए इसमें हमें चार ऑप्शन दिया है, ए बी सी और डी। तो अगर इसमें हम राइट ऑप्शन की बात करें, सबसे पहले मैं आपको इसको सॉल्व करके दिखा देता हूं। तो देखिए हमसे पूछा गया है कि रूट दो और रूट तीन जो है इसके बीच एक अपरिमेय संख्या इन चारों में से कोई एक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम जो रूट दो होता है इसका इसका मान कितना होता है, तो रूट दो का मान हमारा होता है एक पॉइंट चार एक चार एंड सो ऑन। इसी तरह से जो हमारा ये नेक्स्ट रूट तीन है इसका मान कितना होता है, ये होता है एक पॉइंट सात तीन दो एंड सो ऑन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक पॉइंट चार एक चार और एक पॉइंट सात तीन दो इन दोनों के बीच में ये चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन हो सकता है। तो देखिए इसमें हमारा जो ये है सी यानी कि 1.5 यही इन दोनों के बीच में आएगा, ठीक है। यानी हम ये कह सकते हैं कि जो ये रूट दो और रूट तीन है इसके बीच एक परिमेय संख्या हमारा एक पॉइंट पाँच हो जाएगा, यानी इसमें सी ऑप्शन राइट है। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट में हमसे क्या कहा गया है कि दो रूट तीन प्लस रूट तीन बराबर है, तो ये किसके बराबर है, चार ऑप्शन हमें दिया गया है। तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं, दो रूट तीन है यहाँ पर, तो दो रूट तीन प्लस में क्या है, रूट तीन, तो रूट तीन का मतलब क्या है कि ये हमारा एक रूट तीन होता है, है ना। तो ये दो रूट तीन प्लस में रूट तीन है, तो इसको जोड़ेंगे तो क्या आएगा, ये दो रूट तीन प्लस में रूट तीन, तो ये हो गया तीन रूट तीन। तो देखिए कौन सा ऑप्शन है, ये सी ऑप्शन में हमारा तीन रूट तीन है, यानी क्वेश्चन नंबर एट का सी ऑप्शन राइट है। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर एट का सॉल्यूशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा ये है, आप देख सकते हैं हमसे इसमें क्या पूछा है कि एक परिमेय संख्या का दशमलव निरूपण नहीं हो सकता। तो एक परिमेय संख्या का दशमलव निरूपण कैसा नहीं हो सकता, तो ये अशांत अनावर्ती का नहीं हो सकता, क्योंकि जो अशांत अनावर्ती होती हैं वे अपरिमेय संख्याएं होती हैं। ठीक है, तो इसीलिए जो नाइन्थ क्वेश्चन है इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टेन को करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन में हमसे क्या पूछा है कि संख्या रूट दो का दशमलव प्रसार है, तो इसमें हमें चार ऑप्शन दिया है। ए ऑप्शन में एक परिमित दशमलव, बी ऑप्शन में है एक दशमलव चार एक चार दो एक, सी ऑप्शन में है अशांत आवर्ती और डी ऑप्शन में है अशांत अनावर्ती। तो देखिए जैसा कि हमें पता है कि जो हमारा रूट दो होता है ये क्या होता है, एक अपरिमेय संख्या। तो इसीलिए जैसा कि हमें पता है कि जो अपरिमेय संख्याएं होती हैं उनका जो दशमलव प्रसार होता है वो अशांत अनावर्ती होता है। ठीक है, तो इसीलिए जो रूट दो है इसका दशमलव प्रसार क्या होगा, अशांत अनावर्ती। ठीक है, क्योंकि रूट दो हमारा एक अपरिमेय संख्या है, तो इसीलिए टेन क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो इस तरह से इस video में हमने टोटल टेन क्वेश्चंस को सॉल्व किए हैं। ठीक है, और ये जो सारे क्वेश्चंस हैं ये आपके चैप्टर नंबर वन जो है संख्या पद्धति उस चैप्टर के हैं। ठीक है, अब अगर आपका कमेंट रहेगा, अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं बाकी के जो चैप्टर है जो आपके सिलेबस में है उन सभी के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगा। ठीक है, उसके भी वीडियो बना दूंगा। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा है, और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके बता देना, मैं आपको उसका सोल्यूशन समझा दूंगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, और पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल वाले पे क्लिक कर लेना, ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।